आज आपको पता चल जाएगा आदे मामलों में तो उपाय की जरूरत ही नहीं होती तो उपाय जोतिश की टेकनीक क्या है तो जोतिश में कुण्डली में अगर आपको पता है तो उसको देखिये उसमें शुब ग्रय और अशुब ग्रय कौन से हैं कुंडली में ये देख लीजिए कि शुब ग्रह कौन से हैं अशुब ग्रह कौन से हैं फिर ये देखिए बली ग्रह कौन से हैं निर्बल ग्रह कौन से हैं मतलब स्ट्रॉंग बली में स्ट्रॉंग और निर्बल वीक ये देख लीजे, तो आईए ग्रहों के चार वर्ग बना लेते हैं, पहले तो शुब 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 देख लिया आपने, फिर देखा बली है या निर्बल अग्र है, तो अब चार करेंगे, पहला क्या है शुब होके बली हूँ, कोई ग्रह अगर शुब भी है और बली भी है, तो क्या उपाए की कोई आवशकता नहीं है तो आपकी कुंडली में भी इस तरह जोग रह शुब है और बली भी है अब भाई कोई आपके पेरेंट से मालो आपके लिए अच्छे हैं न वो और स्ट्रॉंगली आपकी हेल्प करने के लिए समर्थ भी हैं वो कर सकते हैं पैसा भी है उनके पास आप विदे जाना चाहते हो आपके लिए वहाँ का आरेंजमेंट कर सकते हैं आपने फ़लानी जगह एडमिशन लेना है पैसे की कोई तंगी नहीं है या सही टाइम पे सही सला देने के लिए तैयार हैं तो फिर आपको उनके लिए कुछ ज़्यादा करने की जूर्थ ही नहीं गरहों को हमेशा ये समझो जैसे वो आदमी है कोई आदमी है औरत मतलब मनुश्य जाती का है कोई इस तरह समझ लीज तो शुब होके बली है तो उसके उपाय करने की कोई जूर्थ नहीं है हर मामले में उपाय जूर्थ ही नहीं होता अब आप अच्छे बले स्वस्त हो आप ये थोड़ा के जी मैं तो बहुत अमीर आदमी हूँ मैं तो दवाई खाऊंगा ही खाऊंगा और सबसे महंगा तो ये हमेशा ध्यान में रखना है ज्यादत जोट्शी क्या कर रहे है हर एक चीज में आपको पकड़ा रहे है लो जी उसके पास कोई रतन पढ़ा है बेचना है लो ये रतन पहनना जरूरी है इस तरह से किया जा रहा है तो पहले तो मैं आज आपको पता चल जाएगा शुब होके जब कोई ग्रह बली हो तो उपाय करने की कोई जरूरत नहीं है दूसरा शुब होके निर्बल हो अब ग्रह तो है शुब लेकिन शुब करने में समर्थ नहीं है ठीक है ना शुब होके निर्बल है कमजोर है तो अब मैं इसकी बात बता रहा हूँ अब पांचो तो हम एक तरफ पांचो वो रख लो, एक तरफ ये चार केटेगरे रख लीजिए, एक तरफ मंत्र, रत, नौश्दी, दान, सनान, उनको रख लीजिए, उन में से कौन सा पिक करना आपने ठीक न? जिस तरह कीचन में होता भई, आप कौन सा इynस्ट्रूमेंट उठाना आपने, खाना पकाना है चब्ला बेलन उठाओ गए या चकु उठाना है, चमच उठाना है क्या लेना है? तो आप देखते चंद्रमा आपकी कुंडली में निर्बल है शुब तो होता ही आरेक के लिए और लगनेश हो गया उसका या किसी पार्टिकुलर भाव का स्वामी हो गया तो और भी ज्यादा शुब हो गया और वो निर्बल है उसको तो बली करना ही पड़ेगा ठीक है अब इवन मैं ये भी आपको बेशक भगवान नाम की कुंडली में चोथी राशी में लगन में ही बैठा है चंद्रमा लेकिन वो भी वो भी एक बार बहुत प्रॉलम में आ गए थे वो भी डिप्रेशन में चले गए थे उनको भी गुरु वशिष्ट के पास जाना पड़ा था और फिर एक गरं जैसे गोचर वहां से अशुबो का गोचर होगा तो आदमी प्रॉलम में आ जाता है चाहिए वो भगवान राम भी क्यों ना हो तो चंद्रमा को बली करना बहुत जरूरी है तो चंद्रमा को बली करने के लिए मैं पांच्छे उपाए बता रहा हूं आपको क्या करना चाहि है इस तरह से बीज मंतर बहुत तरह के मंतर है तो मंतर जब करेंगे इस भावना से के आपका मन आपका चंद्रमा बली हो अब आज यह रत्न दूसरा रत्न तो चंद्रमा शुब है लेकिन निर्बल है तो उसके लिए रत्न भी पहना जा सकता है रत्न उनके लिए पहनते है जो ग्रहे आपके शुब तो हो लेकिन निर्बल हो तो चंदर्मा का रातन क्या होता है मोती ठीक है मोती, वाइट परल पहनेंगे चंदर्मा की धातु क्या होती है चांदी चंदर्मा की उंगली कौन सी होती है आथ में लिटल फिंगर जब आप बच्पन में याद होगा ना आपको स्कूल में हम जब जाना होता था पिशाब करने तो क्या करते थे टीचर के सामने छोटी उंगली दिखाते थे ये जाना जी एक नंबर जाना है तो छोटी उंगली का रिलेशन पानी से है पेशाब से है पानी का कारक है चंदरमा तो शुब होके जब निर्बल हो मालो एक ग्रैकी ले रहा हूँ मैं अभी एक्जेम्पल के लिए तो उसका रतन मोती पहन सकते हैं चंदरमा की सबसे बड़ी पानी है चंदी के लोटे में चंदी के गिलास में पानी ले लो सबसे शुद्ध पानी कौन सा होता है एक बोचार जब हो जाते हैं बारिश की एक बोचार के बाद जो पानी आ रहा है उपर से वो सबसे शुद्ध पानी है संसार का उसको इखटा कर लो मान लो चांदी के गलास में या चांदी के लोटे में और दोनों हाथों में वो पकड़ लो और भाव ना करो कि ये ओशदी है जब हम जो भाव करते हैं वो पानी में आ जाते हैं कि मैं इसे ठीक हो जाऊंगा मेरे जो अजीर्ण है जो कॉंस्टिपेशन है वो इसे दूर हो जाएगी शरीर की गंदगियों से मैं मुक्त हो जाऊंगा और फिर उसको हम पिएंगे घूट घूट करके जिसको आचमन कहते हैं तो आप देखना वो औशदी का काम करेगा तो चंदर्मा की सबसे बड़ी औशदी है पानी फिर सारी लिक्विट्स जिसतरा मालो आप सबजी खाते हो भें कमल ककड़ी जिसे कहते है वो चंदर्मा के लिए फिर दवाई है सफेद मूसली है वो चंदर्मा की दवाई है जो लेडिस है मालो डिलीवरी हुई उस बड़ उनको भी खिलाई जाती है तो इस तरह से हरे एक ग्रह की ओशदियां है सिंगाडा है जैसे जल से उत्पन जो भी चीज़ें सब या जिन सब्जियों में ज्यादा पानी होता है जिस तरह तोरी गिया है उसमें पानी खूब है तो चंदरमा का रोल है उसमें तो इस तरह से ओशदि हो गया अब आये दान चोथा कहा दान अब कहा पहले तो शुब है आपका ग्रह और है निर्बल तो भाई दान तो कभी नहीं देना उसका जब आपके लिए जो ग्रह शुब हो लेकिन निर्बल हो अब आप पैसा चाहते हैं और दान कर रहे हो सोचो आप तो ये तो उल्टा अपने पाउं पे कुलाड़ी मालना हो गया तो उसके लिए उल्टा दान लेंगे देंगे नहीं लेंगे कैसे जिस तरह आपकी माँ है तो लाल किताब कहेगी कि अपनी माँ के हाथों से चांदी का टुकड़ा लेके अपने पास रखो या चावल लेके पोटली में बांद के सफेद कपड़े में अपने पास रखो इस तरह से चावल क्योंकि चंदर्मा का आनाज है चांदी चंदर्मा की धातु है इस तरह की बतते हैं और मा कहा है चंदर्मा की कारक या मा की सेवा करो इस तरह की बतते हैं तो बता दिया मैंने चोथा आपको मंतर रत्न औश्डी दान जब शुब होके कोई ग्रह निर्बल हो उसके लिए दान नहीं करना लेना है उल्टा और फिर पांचमा क्या होता है सनान तो जब भी कोई ग्रह शुब होके निर्बल हो उसका सनान किया जा सकता है अब चंद्रमा के लिए खास कर चंद्रमा के लिए क्या है सनान पानी चंद्रमा की कारक ठीक है तो मैंने बता दिया आपको पांच पांचों उपाए कौन से करने चाहिए कौन से नहीं करने चाहिए अब आईए तीसरा अब अशुब भी है और अशुब करने में समर्थ भी है बली का मतला समर्थ अब शनी अशुब है एक तो है अशुब है ठीक है वई साप है लेकिन वो आपके आस पास कई है यह नहीं अपने बिल में पड़ा रहा है वई लेकिन घर में है ड़स सकता है वो एकदम फुंकार है तो आपको उसको कमजूर करना पड़ेगा न तो जब कोई अशुब हो के बली हो तो उसको क्या करना पड़ेगा अब आपको निर्बल करने के उपाय करने पड़ेगे तो वो कौन-कौन से आप वापिस पांचो लेते हैं सबसे पहले मंत्र मंत्र पाठ करेंगे लेकिन अब मंत्र वो ही है लेकिन भावना बदल जाएगी भावना क्या होगी? कि इसका अशुब प्रभाव दूर हो अशुब प्रभाव दूर हो तो अब शनी के लिए स्तोत्र है स्तोत्र मतलब स्तुती उसकी पूजा प्रार्थना करनी है ठीक है न जिस तरह बच्चा मालो पिटने को है कलास में तो वो प्रार्थना करना शुरू कर देता है कि सर मैं तो यह हो गया घर में वो हो गया प्लीज आज माफ कर दो इस तरह शनी स्तोत्र मिलता है संक्षिप्त पद्म पुराण में नील शनी स्तोत्र कहते है उसको दशरत वोक्त नील शनी स्तोत्र यह का जाता है महराज दशरत उनको पता चला कि जी शनी जो है रोहिणी नक्षत्र का वेध करने वाले हैं और पूरे उनके राज्य में अकाल फैल जाएगा तो ये कायाता वो अपने रत पे चड़के सीधे शनी के पास पहुँच गए और उन्होंने शनी की स्तूती की शनी की शलागा की प्रशिंशा की और इस तरह वो बन गया शनी स्तूत्र तो अब क्या है शनी का स्तूत्र पाठ करेंगे साड़े साती है तब भी जब चंदरमा पे शनी का अशुब पर वाव आ गया तब भी या शनी की खराब दशा है तब भी इस तरह से जब शनी अशुब होके जरूर नहीं हर एक के लिए अशुब हो यह भी मैं बता दूँ अब शनी है मालो आपकी ग्यारमी राशी में लगन में बैठा है तो वो शश्मा पुरुश योग बना रहा है वो खराब है ही नहीं यह चोточर थेश पंचमेश होके चोथे में बैठा है वो तो वह शश्मा पुरुश योग में है वो खराब नहीं है तो कोई टेंशन लेने की जूर्थ नहीं है लेकिन अगर अशुब होके बली हो कोई ग्रह है तो उसे निरबल करना है निर्बल करने के लिए सबसे पहला क्या है मंत्र पाठ करना है इस भावना से कि वो अशुप्रभाव ना दे आप देखो कोई बदमास आदमी है कोई बुरा आदमी है आप पहले से हाथ जोड़ लेते हो कि अभी गलती होगी माफ करो तो उसमें थोड़ी सी भी तमीज होगी तो वो नुकसान नहीं पुचाने हो लब पहले जुक जाओ उसके पैरों में तो ये हो गया मंत्र फिर दूसरा रत्न कभी नहीं पहनना मैं देखा राओ खराब है लोग राओ का रत्न पहना रहे हैं क्योंकि उन्होंने अपना बेचना है मंगल खराब है पहले से मंगल का रत्न पहना जा रहा है मंगल दोश इतना जदा पहले से स्ट्रॉंग है शुक्र मंगल योग बन रहा है मंगल दोश का जब मैंने कॉर्स करवाया था इतना डीटेल में मैंने उसको बताए साइन्टिफिकली एनलाइज किया हमने 25 साल की रिसर्च है उसमें मेरी तो उसमें फिर मंगल का रतन पहना रहे हो फिर उसको रेड मीट खाने के लिए कह रहे हो गर मसाले खा रहा है वो शराब बे पी रहा है फिर तो वो पागली हो जाएगा बिल्कुली जंगली हाथी है उसको शराब पिला दी ऐसा हो जाएगा बिल्कुल तो नहीं उसका रतन कभी नहीं पहनाना अशुब होके जब बली हो रतन नहीं पहनाना फिर आईयो औशदी अशुब हो के बली है ओशदी भी नहीं मैंने अभी पता है इस तरह गरम मसले मंगल खराब पहले से है पहले से ही स्ट्रॉंग वो अपड़ा है शनी पहले से खराब है फिर आप बासी खाना खा रहे हो बहुत थंडी चीज खा रहे हो ठंडा पानी पी रहे हो फिरिज का शनी और खराब होईगा अशुब हो के बली हो उसकी ओश्दी मतलब एटेबल्स नहीं यूज करनी फिर दान हाँ जी बिलकुल दान करना है जब कोई गरे अशुब हो के बली हो दान करना है जिस तरह मंगल के लिए मैंने क्या बताया था मंगल जब बहुत स्ट्रॉंग हो रख्त दान करो बोन मेरो है वो भी दान कर सकते हो जो आप पुराने वजार अधियार पड़े हैं उनको घर से बार निकालो बहुत लाल रंग है उससे बचो दान करो बलकी वे चीज नहीं खानी आपने रेड मीट और इस टाइप की तिकी शराबें वो यूज नहीं करने दान कर दो पड़ी भी है तो कुछ तो ये बाते हैं ठीक है तो अशुब हो के बलियो दान करिए और फिर सनान उसका वो भी नहीं करना तो सनान अब मान लोग गंदक के पानी में सनान करे हो पहले मंगल आपका इतना बली है या बहुत गर्म पानी में सनान करे हो जब आपका मंगल वैसे इतना बली है उसका बीपी हाई हुआ पड़ा है अरवक्त इतना गर्म है वो आदमी इवन बुखार होता है, आपको पता ना क्या करते हैं, डक्टर भी क्या कहते हैं ठंडे पटी, ठंडा पानी बरफ पे रखो पहले तो पिर रखो सिर पे कि इसका टेंपरेचर लो करो पहले तो तो जब पहले ही मंगल इतना स्ट्रॉंग है बाडी में उसको कम करना है, तो उसका और ज़्यादा गरम पानी में स्नान कर रहे हो या गंदग के पानी में स्नान कर रहे हो, कभी भी नहीं ठीक है, तो मंत्र, रत्न, औश्दी, दान स्नान पांचों बते मैंने बता दी, अशुब होके जब बली हो तो उसका मंतर पाठ करेंगे इस भावना से कि उसका अशुबत तो दूर हो रतन नहीं पहनेंगे, होश्दी नहीं प्रयोग करेंगे, दान करेंगे जरूर और सुनान नहीं करेंगे चोथी कैटिगरी अशुब होके निर्बल हो, जब कोई अशुब है अब एक साहप है इसे बाचीत ही नहीं करता, वो इधर उधर उठा पटक में भाग ले रहा है तो वोई कहते हैं वह अपनी मौत मर जाएगा, क्या लेना है, हम क्यों पाप सिर्फ डालें तो जब कोई ग्रया शुब है और निर्बल है, कोई उपाए की जूरत नहीं है छेडो ही मत उसे, खनम बात, क्या करना है तो ये चार कैटिग्रिये में ली, चार में से भी केवल दो में उपाए होते हैं और दोनों में कॉमन क्या है, शुब हो के निर्बल हो, तब भी मंतर पाठ कर सकते हैं इस भावना से के वो बली हो, और अशुब हो के बली है, तब भी मंतर पाठ कर सकते हैं इस भावना से के वो निर्बल हो, या शुब प्रभाव ना दे ये मजिदार चीज है, मंतर दोधारी तलवार है दुनों काम हो सकते हैं इसे ग्रह का शुबत्व बढ़ाया जा सकता है और शुबत्व कम किया जा सकता है ये खास बात है मंतर में